नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप kotak 881 में अपना zero balance saving account open करा सकते हैं। वेल यहाँ पर मैं बात करूँ तो ये कोटक का जो अकाउंट है, ये Zero Balance सेविंग अकाउंट होता है। इसमें आपको कोई भी पैसा मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं रहती। जैसे कई बैंक रहते हैं ना जिसमें दस हज़ार भाई पाँच हज़ार पंद्रह हज़ार बीस हज़ार ऐसे मंथली मेंटेन करने की ज़रूरत रहती है, बट ये जीरो है, इसमें आपको कोई भी मेंटेन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए जानेंगे इसके फीचर्स क्या क्या हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होने वाले हैं, और अगर आप इसमें अकाउंट ओपन करते हो तो ये जो सात परसेंट का जो इंटरेस्ट रेट है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि यार भाई कैसे हमको get up to seven percent per annum का जो इंटरेस्ट है वो दे रहा है, वो आप लोगों को बताऊंगा मैं, सारा कुछ आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है। चलो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ सबसे पहले इसके फीचर्स। यहाँ पर आप लोग देखो, features of zero balance saving account, open zero balance saving account online, get up to seven percent interest per annum, paperless process और instant virtual debit card and credit card against FD, no charges for non maintenance of zero balance. वही मैं जो शुरू में बताया आप लोगों की भाई कोई भी चार्जेस अपने को मेंटेन नहीं करने पड़ेंगे और कोई भी चार्जेस अपने को नहीं लगेंगे। देन यहाँ पर इंस्टेंट आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड मिल जा, मिल जाएगा। देन इसके बाद बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं तो नो नीड टू मेंटेन, भाई वही वाला पॉइंट इन्होंने फिर से ऐड कर दिया, फिर से वही वाला पॉइंट। और get instant virtual debit card ये भी वही है। Free digital transaction like N E F T, I M P S, U P I pay you contact, तो यहाँ से आप ये सारी चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। Unlimited account validity and unrestricted deposit to and spend, apply for, ये सारी चीज़ें यहाँ पर ये बता रहा है, तो ये हमारे कोई काम की नहीं है। बट यहाँ पर आप लोग देखो, अब यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। फीस एंड चार्जेस के बारे में बात करें, आप लोग यहाँ पर देखो अकाउंट ओपनिंग जो फी है वो जीरो है, मेंटेनेंस फ़ी आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे, एवरेज मंथली बैलेंस जीरो भी रहेगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है। डेबिट कार्ड आपको फ्री मिल जाएगा, वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलेगा, but fund transfer N E F T वगैरह में उसमें आपको कोई चार्जेस नहीं है। एनुअल फ़ी नील, मतलब कुछ भी चार्जेस नहीं लगेंगे। लेकिन यहाँ पर आप लोग देखो, अगर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड चाहिए तो उसके लिए आपको दो सौ निन्यानवे रुपये लगने वाले हैं। और इमेज डेबिट कार्ड आप वन टाइम इमेज फ्री आप दो सौ पैंतीस एंड मेंटेन, ये आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख लेना। देन इसके बाद कार्ड रिप्लेसमेंट फ़ी, अगर आपका कार्ड आप दूसरा मंगाना चाहते हैं तो आपको दो सौ निन्यानवे रुपये फिर से लगेंगे। Then foreign exchange markup fee three point five percent, मतलब फॉरेन करेंसी कोई भी एक्सचेंज वगैरह कराते हैं तो उस पर आपको ये चार्जेस एडेड हैं। एटीएम चार्जेस की बात करें तो यहाँ पर देखो, after free transaction for financial transaction, देखो यहाँ पर कुछ कुछ है, दो बार तीन बार ऐसे आप लोग करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जब भी आप इनके एटीएम से करोगे इसके अगेंस्ट तो यहाँ पर इक्कीस रुपये पर ट्रांजैक्शन के लगेगा। Non financial transaction domestic ATM other ATM पे यहाँ पर आपको एट पॉइंट फाइव जीरो का ये लगेगा। एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोग देखो आपकी एज जो है एटीन प्लस होनी चाहिए और आधार कार्ड, पैन कार्ड और आप इंडिया के सिटीजन होने चाहिए। चलो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कराया है, तो आप सीधे इस वाले पेज में आ जाओगे। यहाँ पर अपना नंबर डाल देना, ईमेल आईडी डाल देना और पिन कोड ऐड कर देना। इसके जस्ट बाद आपको ओपन नाउ वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट पेज में आपके सामने ये वाला ऑप्शन निकल के आएगा। यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर और आधार कार्ड नंबर डालना है और इसके बाद इस वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करके प्रोसीड टू ओके देन आपके पास ये वाला पेज निकल के आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखो आपकी कुछ डिटेल यहाँ पर लिखी होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सेकेंड ऑप्शन में अपने को क्लिक करना है। आप यहाँ से फैच फ्रॉम आधार में क्लिक करके आप वहाँ से भी कर सकते हैं, बट यहाँ से आप अपने अनुसार ये सारी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं। पहले में आपको अकम्पशन सेलेक्ट करना है, जिसमें आप बताएंगे कि भाई आप क्या करते हैं। आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट सेलेक्ट करेंगे। सर्विस जैसे private sector, public sector, government sector, self employed जो भी हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर इसके जस्ट बाद मेजर सोर्स ऑफ इनकम, यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर देंगे। जो भी है आप इन्वेस्टमेंट इनकम, फैमिली इनकम जो भी है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट ईयरली इनकम वो आपको कर देना है। इसके जस्ट बाद आपको मैरिटल स्टेटस अपना सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट में आपको अपनी मदर्स का नेम एंटर करना है, जैसा कि आपके पैन कार्ड में मेंशन है। इसके जस्ट बाद इंटर मदर्स मेडन नेम यहाँ पर आपको एंटर कर देना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन में इसके जस्ट बाद नेक्स्ट पेज में आपको ये एड्रेस सेलेक्ट करने को कहेगा, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एड्रेस एंटर कर देना। सबसे फर्स्ट नंबर में आप एंटर करेंगे कि आप फ्लैट हाउस जो भी जहाँ भी रहते हैं आप, या फिर आप अपनी कॉलोनी वगैरह यहाँ पर लाइन वन लाइन टू में ऐड कर सकते हैं। लैंडमार्क ऐड करेंगे, पिन कोड के साथ आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन, इसके जस्ट पेज में आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करना है, आप जिनको भी नॉमिनी बनाना चाहेंगे आप यहाँ पर ऐड नॉमिनी में क्लिक कर देंगे। इसके जस्ट बाद यहाँ पर आपको इंटर नॉमिनी का फुल नेम में आपको उनका फुल नेम डाल देना है जिनको भी आप बनाना चाहते हैं। इसके जस्ट बाद यहाँ पर आपको रिलेशनशिप जो भी हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और इसके जस्ट बाद आपको उनकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर कर देनी है और नॉमिनी का एड्रेस आप यहाँ पर सेव अपना जो दिए हैं उसके अनुसार भी कर सकते हैं और आप मैन्युअली भी एंटर कर सकते हैं। तो चलिए मैं ये सारी चीज़ें यहाँ पर एंटर करके नेक्स्ट आपको यहाँ पर कुछ फॉर्मेलिटीज़ यहाँ पर आपको दिखाई जाएंगी, जैसे कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि I am not a politically expose person, यहाँ पर आपको टिक कर देना है। यहाँ पर I am an Indian citizen and a tax resident of India and of no other countries, तो यहाँ पर आप इन सारे ऑप्शंस में आपको टिक कर देना, आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर आपको प्रोसीड टू एम पिन में क्लिक कर देना है। इसके जस्ट बाद नेक्स्ट पेज में आपके सामने ये वाला ऑप्शन निकल के आएगा। यहाँ पर आपको कहा जाएगा थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। जस्ट वेट करने के बाद आपके सामने ये वाला नेक्स्ट ऑप्शन निकल के आएगा, जहाँ पर आपको एक एम पिन सेलेक्ट कर लेना है कि जब भी आप वेबसाइट में आए या फिर ऐप में आए तो आप एक रहता है ना एक छः अंकों का। ओके, नेक्स्ट पेज में आपके सामने ये वाला ऑप्शन निकल के आएगा, जहाँ पर ये आपसे कहेगा कॉन्फ़िगर योर कार्ड. यहाँ पर आपको इसमें टिक कर देना है, जैसे यहाँ पर अनटिक रहेगा तो इस पर टिक कर देना है। नीड अ फिजिकल कार्ड में क्लिक करके आपको अपनी केवाईसी कंप्लीट कर लेनी है। यहाँ पर आप लोग देखो ये हमसे कह रहा है कि अगर हम फिजिकल डेबिट कार्ड लेते हैं तो आपको at okay that's it. Finally यहाँ पर आपका जो अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर जनरेट हो चुका है और आप यहाँ से देख सकते हैं जो kotak 881 लाइट का वो अकाउंट है जो यहाँ पर हो चुका है, जिसमें आप मैक्सिमम बैलेंस ₹5,000 रुपये तक रख सकते हैं और यूपीआई वगैरह यहाँ से आप जो है वो कर सकते हैं। दैट यहाँ पर आपको क्या करना है, इसकी कंप्लीट फुल केवाईसी करना पड़ेगा ताकि आप इसके और भी फीचर्स हैं उनका उपयोग कर पाएँ। ओके, जैसे ही कंप्लीट केवाईसी में आप क्लिक करोगे तो आप इस वाले पेज में आ जाओगे। यहाँ पर देखो आपको अपना ओरिजिनल पेन और प्रोफाइल पिक्चर एक सेल्फी लेंगे आपसे और आपका जो सिग्नेचर है वो ब्लैंक पेपर में आपको यहाँ पर आ, लेना पड़ेगा और यहाँ पर आपको प्रोसीड टू वेरीफाई में क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, शेड्यूल या विजिट में आप क्लिक कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो वीडियो के वाई सी ऑन मोबाइल में तो आप अपने मोबाइल में इसका जो ऐप आता है उसको डाउनलोड करके कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से जैसे कि मैंने आपको बता दिया, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। यहाँ पर बैंक अकाउंट वगैरह ये सारी चीज़ें ये आपको प्रोवाइड करा देते हैं। फुल के वाई सी कराना चाहते हैं तो आप इजीली इस तरीके से कर सकते हैं और आप इजीली इस बैंक अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। अगर आपको कोई भी प्रोसेस समझ में नहीं आई है, कोई भी दिक्कत आपको आती है तो आप मुझे comment में बताएं। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतनी था। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो यार जाते जाते वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। ज़्यादा कुछ भी डिफिकल्ट प्रोसेस नहीं है, जब पाँच मिनट की ये प्रोसेस थी। Thank you so much for watching.